कल दिल्ली में जो घटना हुई एक किसान की मौथ हो गई कई पुलिस कर्मी घायल हो गए अब उसके बार जो एक किसान आंदोलन है ये किस दिशा में जाएगा किसान अब यहाँ पर सिंगु बॉडर पर आ गए हैं कुछ गाजीपूर बॉडर पर हैं अब मैं यहाँ पर सिंगु बॉडर पर आज आई हूँ और यहाँ पर मैं इन लोगों से जानने की कोशिश कर रही हूँ कि आगे क्या तो सर आप बताए कि अब आगे आप लोग क्या क करेंगे कब तक यहां पर रुखने का इरादा है मैं जब तक पहले तो यह इस वाल की जब तक तीनों कानून रद नहीं होते तब तक हम बैठे रहेंगे और जैसे हमारे जतेबंदी आगे लीड करेंगे हम वैसे ही करेंगे शांती पूर्ब हम प्रोटेस्ट करेंगे कोई लाल के लिए पर जो घटना होई उसकी भी काफिन दिंदा की गई है उसके बारे में आप लोग क्या कहेंगे जो कल हिंसा होई आपने जैसे बतायागी 50 पुलिस कर में घायल हूए उपर तो किया किसी मीडिया ने जा किसी भी मीडिया को लीड करने वाले चैनल ने जा इंट क्या यह बताया कि गोडे पे उन्होंने गोली माचल आई एक से हमारा किसान भाई हिची हो गया यह on यह बताइना में बता इक यह क्यों पलीस कर्म सिल मैं इस अगर अप से पूछी हो तो कितने साअ कल किसी के हाथ पट्टी है, किसी के पैर पे पट्टी है, किसी के कंदे पे पट्टी है. आपको पता है, जब पुलिस ने सबसे पहले तो ये जाज होनी चाहिए, कि इतने हम लंबा मार्च करके चले गे, जब तक पुलिस ने हमारे पे गोली नहीं चलाई, जहां कुछ नहीं किया, जब हम लाल किले के अंदर चले गे तब ही उस पुलिस के अर्मी ने हमारे पर गोली क्यों चलाई जैसे कि इन्होंने बात करी लाल किले की सर आप अपसे मैं अगर पूछूंगी कि लाल किले तक चले गए लेकर जो मैप मिला था जहां पर लाल किले उसमें नहीं था आगे आजाए आगे आजाए हम लोग लाइव है समय अंकट के फेस्बुक पर हिस्से में हम लाइव है तो लाल किला था वो रूट पर नहीं था तो वहां कैसे चले गए बाहां जैब पर सासन की फोड़ी गलती है को इस अने हमें साइनिक बोर्ण नी दिया जी वोग जब TV पर हमने इसमें तावर यह हुआ है पर सासने अगर हमको साइने वोर्ड लगा के देता ना हम उसी तरफ जाते हैं हमारे को ऐसा लग रहा है जो शरारती आंसर पड़े हैं उन्होंने जाके पहले ही बैठके बहां लाल केले में और इनमें से जतात हो रहा तो एक टैटर के पीशे जैसे चले जा सारे तो आपका यह कहना है कि कहीं न कहीं इसमें जो अर्रेंजमेंट सा मैनेजमेंट सा उसकी गल्ती वे आप कुछ कहना चाहरे है आँ बताएं बात यह है कि वो जब हम देखा न हम तो यहां पर जैसे जा रहे हैं जंडा पकट करके क्योंकर हमारा धेछ है हमारे ह ते तरंगा घंडा हमारे हाथ में थाउंधा हमारे हाथ में खालिस्टान के लिए पर अभीजर रहे हैं कि वह जो दर आख उसकelshंडा था वह कौन से जंडा था आपके अनुसार क्या था वो के प्रवाइती चंडे हैं जो जंडा है अच्छा जो यह घटना हुई है लाल के लिए पर उसके बारे में हाँ जंडे के बारे में बोलिया प्रवाइब यह जंडा जो हमारे अवे है फौश निन साव बाला को सब्सक्राइब बोल निवयरनी लिए अभी भी बढ़नें ज nessa हुए कि आप उसे क्या मानते हैं क्या वो जाएस था गलत था होता है जो गटना हुए है ना बो सरकार की तरफ से जो भी किया गया है सरकार की तरफ से किया गया है हम अभी भी कह रहे हैं आगे भी कहेंगे यह हम से कोई पूछेगा सरकार की सोची समझी साधसी जो अंदोलन था उसमें कई सारे लोग आ गई कौन किसान है कौन क्या है यह आप लो एससे होता, हमस्ते करना है। कि इतने बड़ी प्रटेस्ट अंदोलन को लीड करना बहुत मुश्किल बात है क्योंकि वह पीस भूली हम कर रहे थे तो उस ट्रेक्टर भी उनका शरारती अंसर थे तो आगे वह वह थे तो एक ट्रेक्टर जब गया तो हमारे लोग तो वह उनके पीछे हो गए क्योंकि पता काई सारे पुलिस्ट अंडेस उसमें असे इसा है कि उसमें भी अश्राःतियं हमारे किसान भाहि के हाथ में ना कोई दंडा था ना कोई लाठी थी न कोई हर थे तो सिर्फ बहुत आब पर ते उस जंडे थे और जंडे में इतनी पावर नहीं कि पुलीस वाले को गयल कर दे तो जो उन्होंने आप तो बोल रहे हो भी पुलिस वाले हो ए तो हमारे किसान भाई हम यहां पे दस बंदे खड़े हैं इन में से आप देख लो पांचे बंदे तो आपको यहीं बिल जाएंगे जिनको चोटे लगी है तो हमारा एस्टीमेट नहीं है भी कितने सवाले को ऐसा हो गया अच्छा आप मुझे एक बात बताएए अब सवाल यह आ रहा है कि कई किसान जो लीडर है इदर आजाए लाइट उधर की तरफ है सो अभी अंधेरा हो गया है लाइफ करते हैं यहां पर यह खबर आ रही है कि कई किसान लीडर्स के खिलाफ एफ आया प्यार होगी दस पर होगी बीस पर होगी बाइस पर होगी पीछे हैं अगर उन पर भी कर देंगे वो तो उसके बाद सिख की जो डेफिनेशन है वह एक लीडर है एक फौज एक सिख एक गुरू का प्यारा जाँ खड़ा है उसमें इतनी शमता है कि वह पचासों को लीड कर सकता है तो इसलिए आप यह नहीं कह सकते कि हम दिशा से बटक जाएंगे, नहीं बटक सकते, क्यों कुंकि अगर हमारे अगूँ हो पर परश्चे हो गए, हमारे किसान बाइयों पर परश्यों होगे, तो हमारे गुरु ग्रहन सहाय्मारा जिय워서 है, हम ग्रु माहरा रोमर्स पहली हुई है कोई भी लीडर अलगनी हुआ कोई भी जथे बंदी अलगनी हुई आज आपने सुबह अगर आप आई होंगे देखेंगे तो सभी लीडर यहां पर मौज़े एक और मेरा सवाल यह है कि कल जो आईटियों पर घटना हुई वहाँ पर कोई भी किसान ली इसकी है नहीं है न तो क्या पता हूं में से कोई लीडर आपके अरो भी पांच घंटे तक नहीं आया तो यह भी हो सकता है न उस गड़ना के तुरंत बाज उसने आकर उसी को मलंपट्टी उसने करवाई हो क्योंकि जब आप किसी का फेस नहीं जानते जब आपकिसी लीडर को पर्सनली नहीं जानते जहां पने उनका इंटरव्यू नहीं लिए जांते तो आप यह नहीं कह सकते कि मैं पाश गंटे तक वहां लाइब चला रहे था चैनल वहां कोई लीडर नहीं पहुची आपके नुसार यह है कि वहां पर पहुचे थे अच्छा आप बताएगे एक सभी जोड़े घ्रवार नाजिकत लोग में वां हुए और इससे वी ज्वाल सवाल यह कि अब आप लोग वापस से सिंगू बॉडर पर आ गए हैं कुछ लोग घाज़ीपूल बॉड़र पर चले गए कब तक यहाँ पर रुके रहेंगे अब तो सुप्रीम कोर्ट का एक स्टेय अगर हम बात करें वो आ गया था ट्रक्टर रैली भी हो गई कल इतनी हिंसा हो गई अब कब तक यह सब चलेगा हां जी भेंजी बात यह है स्टेय जो है हमें ज़कीन नहीं रहे गया है ऐसी मानते हैं सुप्रीम कोट को सब्सक्राइब है असी उसका भी हुकम मानते हैं लेकर हमें यकीन नहीं जाए इस बात कर क्योंकि यह स्टेय है आज तो दे देंगे स्टेय लेकर और कुछ दिर बाद मुड़के फिर जो स्टेय है उसको लागू कर देंगे वह यह फिर ओजे कनून है हमारे पर लागू हो जाएंगे लेकर हम ऐसी एकतरता है फिर कैसे कठे करेंगे यह जो इतनी जथे बंदिया कठी है इतने सारे लोग है करेंगे बडाद कर सकती है तो उसको में फएंसला देने का कॉई होई आइंसलां नियुक्त का कटीव देता हूं यह साल से ज्यादा टाइम और अरनब गोसवामी एक दिन बाद ही बेल पर आ गया तो इसमें स्प्रीम कोट की स्प्रीम कोट में सरकार की अगर मैं एक शौट में अगर आप से ये चीज़ जानना चाहूं कि अगर एक साल का वक्त लग गया दो साल का लग गया ऐसे ठंड में ऐसे ही मौसमें आप लोग बॉडर पर रुके रहेंगे हम उनके वारिस हैं जिनके बेटे शहीड हुए और वो परवार के साथ सरसा नदी से पार होकर तीन बज़े जब कीरतन का टाइप था तो उन्होंने कीरतन किया तो मेरा कहने का महतव यह है कि हम गुरु गोबिल सिंग माराजी के वारस हैं हमने अरदास अपने पिता के आगे की है तो बेटा अपने पिता को कोई बचन दे तो अगर वो बचन ना नेवाय तो बेटा कहाने के लाइक नहीं है इसी परकार हमने अपनी धर्ती मा को जिससे हम खा रहे हैं जिससे हम पल रहे हैं जिससे हर एक वर्ग चल रहा है जिसका हर एक वर्ग सेव का पेट बर रहा है अच्छा एक और जो सबाल में दिमाग में ऐसे आ रहा है अगर मैं आप से एक शब्द में पूछू कि कल जो लाल के लिए पर घटना हुई है आप लोग अगर किसानों की बात करें जो यहां सिंगू बॉर्डर पर है आप लोग उस घटना की निंदा करते हैं क्या करते हैं कि जो हुआ है पूरा वहां पर हम उस घटना की निंदा नहीं कर सकते क्यों क्यूंकि हमारे किसान भाईयों ने किसी पुलिस वाले को नहीं मारा तो हमारी तरसे वो निंदा कैसे हो जाएगी अब हम कोई मार्स निकाल रहे हैं हम कोई नगर की प्रितन निकाल रहे हैं उसमें पुलिस आ रही है तो बीड के अंदर जैसे कोई लंगर की पंगत लगी हो उसमें कोई लंगर शक नहीं आ जाए तो क्या उसकी हम डेंटीजी थोड़ा लेते हैं ना ही हमें यह पता होता है कि यह रिक्षा चलाने वाला है जाहिए दी है हमें क्या पता उसके पास क्या है इसी पर करें किसान अंदोनल है क्यों यह सहरेग वर्ग का अंदोनल है तो अब हमें क्या पता कि हरेग वर्ग में कौन आ गया कैसे आ गया तो हम निंदा नहीं कर सकते इसकी चलिए मैं यहाँ पर थिया सिंगू बॉर्डर पर कल दिल